कंगना रनौत इन दिनों मुंबई में है, लेकिन कंगना रनौत का होमटाउन Himachal Pradesh में है और उन्होंने मनाली में शानदार घर बनाया है। कंगना ने अपने घर का नाम एक देवता के नाम पर रखा है। चलिए आपको लिए चलते मनाली और जानते हैं कंगना से जुड़ी कुछ अहम जानकारियां। बॉलीवुड की क्वीन कंगना रनौत को मनाली की मल्लिका भी कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि कंगना को मनाली से खासा लगाव है, जिस कारण उन्होंने मनाली में अपना आशियाना बनाया है, जो 2 साल पहले बनकर तैयार हुआ। इस नए घर के बनने के बाद कंगना अक्सर मुंबई की व्यस्त जिंदगी से सुकून पाने के लिए मनाली आती हैं और जब भी कंगना मनाली में अपने घर पर होती हैं और उन्हें मौका मिलता है तो कंगना अपने पड़ोसियों से मुलाकात भी करती हैं।
बॉलीवुड क्वीन कंगना रनौत का मनाली से गहरा रिश्ता रहा है और पिछले 2-3 साल से वो मनाली में रह रही है, जब से उनका यहाँ पे घर बना है। इस समय उनके घर के ठीक सामने खड़े हैं और हमारे साथ यहाँ पे कंगना के मनाली के सिमसा गांव के निवासी भी यहाँ पे हैं। आइए इनसे जानते हैं कि आखिर कंगना का यहाँ पे किस तरह का आना जाना रहता है। आंटी जी, आप बताइए कि Himachal की बेटी कंगना यहाँ पे आती रहती है अक्सर, खासकर गर्मियों की छुट्टियों में और अभी आजकल तो क्वारंटीन के टाइम में यहीं पे थी वो। पर जिस तरह से जो आजकल जो सुर्खियों में है वो कैसा फील करते हैं आप, क्या संदेश देना चाहेंगे?
बहुत अच्छी है। नहीं नहीं, वो तो बहुत बहुत ही अच्छी है। आती जाती रहती है, बात करती है सबसे, सबसे मिलती है, सही ढंग से बात करती है। ऐसा तो कुछ नहीं है जो उसमें खराबी है कोई।
आप क्या संदेश देना चाहेंगे कंगना के लिए, क्या आप दुआएं देना चाहेंगे कि वो जिस तरह से लड़ रही है, अकेले लड़ रही है?
वो जीत कर आए, जहाँ भी गई वो जीत के आए, और अच्छे लोग भी उसके साथ अच्छा बर्ताव करें जो भी है। हम Himachal की बेटी है, वो हमारी अपनी बेटी है।
वहीं आपको बता दें कि कंगना रनौत की कुल्लू घाटी के देवी देवताओं में गहरी आस्था है। यही कारण है कि उन्होंने अपने आशियाने का नाम एक देवता के नाम पर रखा है। आपको बता दें कि कंगना मनाली के पास जिस गांव में रहती है उस गांव का नाम सिमसा है। कार्तिक स्वामी इसी गांव के देवता हैं। कार्तिक स्वामी के नाम से ही कंगना ने अपने घर का नाम कार्तिकेय रखा है।
कार्तिकेय निवास जिसका हम जिक्र कर रहे थे, जिसके नाम पे, जो देवता के नाम पे कंगना ने जो अपने निवास का, घर का जो नाम रखा, वो यही कार्तिकेय निवास जो है। और आपको दिखाना चाहेंगे कि वो जो मंदिर है बिल्कुल साथ में, यहाँ पे जो है, यहाँ से करीब 100 मीटर ऊपर जो है, इसी शिला के ऊपर जो है गांव के देवता जो यहाँ का जो सिमसा गांव का जो देवता है उसका मंदिर है। और नज़दीक के विजुअल्स भी हम आपको दिखाएंगे। और साथ में जो है कंगना का जो निवास है, कंगना का निवास भी यहाँ पे जो ये ग्रे कलर की ये जो है, ये कंगना की जो है निवास है, जो जिसमें जो है कंगना पिछले 2 सालों से जब भी मौका मिलता है, जब भी वो जो बॉलीवुड फिल्मों से जब वो जो फ्री होती है और ख़ासकर जो मई जून की जो गर्मी के समय में जो है अक्सर यहाँ पे आके जो है रहा करती है। लेकिन अभी पिछले जो क्वारंटाइन के टाइम में लगातार 4 महीने से जो है कंगना रनौत यहीं पे ठहरी हुई थी।
वहीं बताया जा रहा है कि जब भी कंगना मनाली में मौजूद होती हैं, तब कंगना सिमसा गांव के देवता कार्तिक स्वामी के मंदिर में भी आती हैं।
मनाली के पास के सिमसा गांव के कार्तिक स्वामी का ये वही मंदिर है जिसके नाम पे बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना ने अपने निवास स्थान का नाम कार्तिकेय निवास रखा है। आइए यहाँ पे कुछ महिलाएं आई है जो अक्सर यहाँ पे शाम के समय में आया करते हैं। आइए इनसे आखिरकार जानते हैं कि कंगना जो है यहाँ पे कब कब आया करती थी। आप बताइए आंटी जी कि सुनने में आता है कि कंगना जो है यहाँ पे जब भी मनाली आती थी तो अक्सर यहाँ मंदिर में भी आती रहती थी।
हाँ, कंगना मंदिर में भी आती थी और वो शांति मिलती है यहाँ आके। और हमारे गांव का नाम भी ऊंचा होगा अगर वो ठीक HIMACHAL की लड़की है।
आप बताइए जी कि आप भी यहाँ आते हैं, कंगना भी आती थी, कैसा फील करते हैं आप यहाँ पे आके?
हाँ जी। अच्छी है, हमारे पड़ोस में है।
आपको कैसा लगता है यहाँ मंदिर में जब भी आते हैं आप?
आती है और शांति मिलती है उसको भी, माथा टेक के चले जाती है। अभी भी जप के दौरान आई, उसने कुछ सेवा भी की।
अच्छा अच्छा। तो जितने भी जो लोग हैं यहाँ के, खासकर जो बुजुर्ग लोग हैं, शाम के समय में अक्सर यहाँ पे आते रहते हैं। इनका कहना है कि कंगना रनौत भी जब भी मनाली आती थी तो अक्सर यहाँ पे आया करती थी।
वहीं सिमसा गांव के निवासियों के मुताबिक कंगना रनौत पर कार्तिक स्वामी जी का आशीर्वाद है और कंगना हर लड़ाई को जीत कर आएंगी।
मैं आपको बता दूं कि कंगना ने जो अपने निवास का जो निवास स्थान का जो नाम रखा वो कार्तिकेय निवास रखा हुआ है, और जो कि यहाँ पे स्थानीय देवता है, सिमसा गांव के स्थानीय देवता का नाम कार्तिक स्वामी जी है। तो इसके बारे में जानेंगे यहीं के स्थानीय निवासियों से कि बताइए जी कि जिस तरह से उन्होंने नाम जो रखा हुआ है कार्तिकेय निवास, तो क्या इसके पीछे, क्या वो अक्सर जो देवता के मंदिर में भी जाती रहती थी, इस तरह की श्रद्धा?
हाँ, कंगना की देवी देवताओं के प्रति गहरी आस्था है। वो मंदिर में भी आती जाती रहती हैं और आजकल जो स्थिति में गुजर रही हैं, पूर्ण आशा है कि कार्तिक स्वामी का आशीर्वाद उनके ऊपर है, वो जीत के आएंगी। और इसी वजह से उन्होंने अपने निवास का नाम भी कार्तिकेय निवास रखा है।
अंकल जी आप बताइए कि जिस तरह से जो पूरा प्रकरण चल रहा है, आप क्या संदेश देना चाहेंगे कंगना के लिए कि यहाँ खासकर जो यहाँ की बेटी है उनको क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
कंगना केवल यहीं की बेटी नहीं है, कंगना पूरे भारतवर्ष की बेटी है और उसके बाद HIMACHAL की बेटी भी है और यहाँ की बेटी भी है। यहाँ के जो निवासी हैं वो उससे बहुत खुश हैं, वो उनके साथ बड़े अच्छे उनका मेल जोल है। और हम तो यही आशा करते हैं कि कार्तिक स्वामी हमारे जो गांव के देवता हैं, उनका कार्तिक का उनके ऊपर आशीर्वाद बना रहे। उनका आशीर्वाद तो, स्वामी जी का आशीर्वाद तो उन पर हमेशा बना हुआ है। गांव वाले भी यही चाहते हैं कि वो अपने जिस मंसूबे से लड़ रही हैं उसमें कामयाब होकर के वापस आए।
तो ये थे यहाँ के स्थानीय लोग, बड़ों से लेके जो युवा वर्ग है, सभी का एक मत यही कहना है कि कंगना जिस तरह से जिस दौर से आज गुजर रही है, जिस तरह से वो जो केसेस को वो जो फाइट कर रही है, जो यहाँ के देवता कार्तिक स्वामी, सभी का कहना है कि कार्तिक स्वामी का उनके साथ आशीर्वाद रहेगा और कंगना जो भी आगे जो आने वाले दिन है उस पर जो है मजबूती के साथ अपना पक्ष रखेगी। अपने सहयोगी शिवराम राणा के साथ कमलेश्वर, Janta TV, मनाली।
आपको बता दें कि कंगना रनौत अपने बेबाक अंदाज और बगावती तेवरों के लिए जानी जाती हैं। उन्होंने 12 साल के अपने लंबे करियर में दोस्त कम दुश्मन ज्यादा बनाए हैं। दुश्मन भी ऐसे वैसे नहीं, बल्कि फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने एक्टर्स और प्रोड्यूसर्स। Janta TV के लिए मनाली से कमलेश बोध की रिपोर्ट।